हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 5.2 का question number third. Draw a pie chart showing the following information. Given question में इंफॉर्मेशन दी हुई है और इसके अकॉर्डिंग हमें पाई चार्ट बनाना है। इसमें डिफरेंट टाइप के कलर्स हैं और नंबर ऑफ पीपल हैं। ब्लू कलर को 18 लोग पसंद करते हैं, तो ये जो टेबल है वो हमने यहाँ लिख ली है, colours and number of people. Pie chart के लिए सेंटर एंगल पता होना चाहिए, तो सबसे पहले सेंटर एंगल निकालेंगे। यहाँ टोटल लिख देंगे, यहाँ टोटल गिवन है 36, इनको प्लस करेंगे तो प्लस करेंगे तो वैल्यू आ जाएगी 36। आप फ्रैक्शन में लिखेंगे 18, 18 अपॉन टोटल, टोटल 36 है। इसको लोएस्ट टर्म में चेंज कर लेंगे, 18 वन जा 18, 18 टू जा 36, 1 अपॉन टू। इसी टाइप से 9 अपॉन 36, इसे लोएस्ट टर्म में चेंज कर लेंगे, 9 वन जा 9, 9 फोर जा 36, 6 अपॉन 36, इसे भी लोएस्ट टर्म में चेंज कर लेंगे, 6 वन जा 6, 6 सिक्स जा 36, 3 अपॉन 36, 3 वन जा 3, 36 को 3 से डिवाइड कर देंगे 12 बार। सेंटर एंगल निकालेंगे, कंप्लीट एंगल होता है 360 डिग्री का, 360 से मल्टीप्लाई करेंगे, one upon two into three hundred sixty degree divide कर लेंगे, 360 को 2 से डिवाइड करेंगे, वैल्यू आ जाएगी 180 degree. 1 upon four into three hundred sixty degree, 360 को 4 से डिवाइड करेंगे, वैल्यू आ जाएगी 90 degree. 1 upon six into three hundred sixty, 360 को डिवाइड करेंगे 6 से, वैल्यू आ जाएगी 60 degree. 1 upon twelve into three hundred sixty degree, 360 को 12 से डिवाइड करेंगे, वैल्यू आ जाएगी 30 डिग्री। सेंटर एंगल हमने निकाल लिए है। अब पाई चार्ट बनाएंगे, इस पर पाई चार्ट बनाएंगे। सबसे पहले एक सर्कल ड्रॉ करेंगे, आप कितनी भी रेडियस का लेकर के एक सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं। ये सर्कल ड्रॉ कर लिया है। एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे, रेडियस ड्रॉ करेंगे और इसको लिख देंगे ओ पॉइंट। तो 180 डिग्री का एंगल बनाना है। एक स्ट्रेट लाइन 180 डिग्री की होती है या 180 डिग्री, ये स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देंगे, 180 डिग्री का हो गया। यहाँ ब्लू लिख देंगे। अब ग्रीन 90 डिग्री है, 90 डिग्री का बनाएंगे। आप चाहे इस टाइप से फोल्ड कर लें।
इसको इस टाइप से मिला लेंगे, ये हो जाएगा 90 डिग्री, ये 90 डिग्री हो गया, इसको लिख देंगे ग्रीन। अब रेड 60 डिग्री है, अब रेड को बनाएंगे, इसको बेस मानेंगे, इस लाइन को बेस मान के करेंगे। ये डॉट का जो साइन है ये सेंटर ऊपर आना चाहिए इस टाइप से। इंटीरियर जो एंगल्स हैं इनको काउंट करेंगे। यहाँ पर ये 60 डिग्री है इंटीरियर वाले, यहाँ पर डॉट लगा देंगे। अब सेंटर से इसको मिला देंगे इस टाइप से, जैसे मैंने रखा हुआ है ये डॉट है, इस टाइप से मिला देंगे। आपको सर्कमफ्रेंस से ही सेंटर को मिलाना है, ये बाहर नहीं निकालनी है लाइन को। अगर आपकी बाहर निकल जाती है उसको रफ कर देना है। ये आ जाएगा रेड कलर, क्योंकि रेड कलर 60 डिग्री है, यहाँ लिख देंगे रेड। ये 60 डिग्री है, ये 90 था, ये 30 डिग्री है, ये येलो है, यहाँ 60 डिग्री, ये 90 डिग्री है। इस टाइप से ये पाई चार्ट बन गया। आप इनमें कलर कर सकते हो, ब्लू कलर में ब्लू कलर कर सकते हैं, ग्रीन में यहाँ पर ग्रीन कलर कर सकते हैं, रेड में रेड और येलो में येलो। इस वीडियो में पाई चार्ट बनाना सिखाया गया है। पाई चार्ट बनाने के लिए आपको ध्यान रखना है कि सबसे पहले सेंटर एंगल निकालते हैं, उसके बाद ही उसके बाद ही पाई चार्ट को बनाया जाता है। आगे के क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। Thank you, have a nice day.